बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए बच्चों, आज हम सभी हमारा ग्रीष्म अवकाश का गृह कार्य सॉल्व करेंगे। कक्षा दूसरी की हम यहाँ बात कर रहे हैं बच्चों। देखिए बच्चों, विषय है हमारा पर्यावरण अध्ययन। देखिए बच्चों, चौबीस मई 2021 को हमें क्या कार्य दिया गया है, चलिए हम यहाँ देखते हैं। बुद्ध पूर्णिमा। बैसाख के महीने में इस साल 26 मई पूर्णिमा के दिन बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध की जयंती मनाने के लिए बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। देखिए बच्चों, आप सभी को पता होना चाहिए कि बुद्ध पूर्णिमा बैसाख के महीने में आती है। बच्चों, इस साल इस साल मतलब 2021 में 26 मई को पूर्णिमा आएगी। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध की जयंती मनाने के लिए बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। देखिए बच्चों, आप सभी को पता होना चाहिए कि बुद्ध पूर्णिमा हम क्यों मनाते हैं। बच्चों, बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे, जिन्होंने इसकी रचना करी थी, गौतम बुद्ध, उनका नाम क्या था? गौतम बुद्ध। बच्चों, उनकी जयंती मनाने के लिए हम बुद्ध पूर्णिमा मनाते हैं। वह एक आध्यात्मिक गुरु थे। बच्चों, गौतम बुद्ध कौन थे? एक आध्यात्मिक गुरु थे। तो बच्चों, आप सभी को पता होना चाहिए कि बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे वो गौतम बुद्ध थे और उनकी जयंती मनाने के लिए हम बुद्ध पूर्णिमा को मनाते हैं, ठीक है, और वो एक आध्यात्मिक गुरु थे। अगला देखिए बच्चों, पौधे का भाग, पौधे का भाग फूल। बच्चों, हमने पौधे का भाग जड़ें हमने पढ़ी थी, बीज हमने पढ़ा था, तना हमने पढ़ा था। अब हम फूल पढ़ेंगे। देखिए बच्चे, खाने योग्य फूल कौन-कौन से होते हैं? उदाहरण के लिए फूल गोभी, सहजन के फूल आदि। पेय पदार्थ नींबू पानी, ठंडी कॉफ़ी। परिवार के साथ समय, खेल, व्यापार, बिजनेस, शब्द श्रृंखला अपने परिवार के साथ खेले। गतिविधि, बिना आग के खाना पकाना, वेजिटेबल सैंडविच, कोई पेय पदार्थ बनाए घर के किसी बड़ी बड़े व्यक्ति की सहायता से। ठीक है बच्चों, अगला देखिए, नीचे दिए गए स्वाद वाले खाद्य पदार्थ की पहचाने को पहचाने और उसकी तस्वीर चिपकाएं। देखिए बच्चों, तो देखिए बच्चों, यहाँ आपको बोला गया है कि ये खट्टा होता है, ये मीठा होता है और ये कड़वा होता है। तो देखिए बच्चों, नींबू, नींबू की बच्चों ये तस्वीर है, तो यहाँ हम लिखेंगे कि ये नींबू है। नींबू कड़वा होता है, सॉरी खट्टा होता है, ठीक है। और नींबू को हम शिकंजी बनाने के काम में लेते हैं, ठीक है।
और सलाद में भी हम नींबू का प्रयोग करते हैं। ठीक है बच्चों, ये पीले कलर का, पीले रंग का भी होता है। ठीक है, तो बच्चों इनके इनके बारे में भी हमें लिखना है। ठीक है, इनमें कि ये नींबू की तस्वीर है, इससे शिकंजी बनती है, ये खट्टा होता है, ये सलाद में काम में लिया जाता है और ये पीले रंग का होता है। इसी तरह से केला, केला मीठा होता है, केला पीले रंग का होता है। ठीक है, और क्या-क्या काम आता है बच्चों केले, केले का? केला हमारा फल होता है। ठीक है, नीम देखिए बच्चों, नीम, नीम हमारा कड़वा होता है। ठीक है, नीम हरे रंग का होता है। नीम बच्चों दवाइयों में, दवाई बनाने के काम में आता है, दवाई बनाने के काम आता है। और नीम क्या है बच्चों, एक पत्ती होती है। ठीक है ना, पेड़ की पत्ती होती है नीम। ठीक है, ये हमारे काम आती है। इस तरह से बच्चों आप सभी को जो है नींबू का, केले का और नीम का, ये आपको अपनी कॉपी में तस्वीर चिपकानी है इनकी, और इनके बारे में इस तरह से आपको लिखना है। ठीक है बच्चों, अगला देखिए, अपने माता-पिता के साथ चर्चा के बाद उपयुक्त उत्तर के साथ रिक्त स्थान की पूर्ति करें। देखिए बच्चों, आपके पिता आपके चाचा से, बच्चों आप सभी को पता है आपके घर में आपके माता-पिता सब हैं, चाचा चाची। तो बच्चों आपको बताना है कि जो आपके पिता हैं वो आपके चाचा से बड़े हैं या छोटे हैं। तो आपके पिता आपके चाचा से बड़े हैं। बच्चों आपके अगर छोटे हैं तो आप छोटा, छोटे लिखेंगे। ठीक है, आपका भाई आपकी बहन से छोटा है या बड़ा है? आपका भाई आपकी बहन से छोटा है। देखिए बच्चों यहाँ हमें कुछ शब्द दिए हैं, इन्हें हम छांट कर लिखना है। ठीक है, आप अपने भाई से खाली स्थान हैं, बड़ी हो या छोटी हो, क्या हो? तो यहाँ लिखेंगे बड़े, बड़ी, बड़े हैं। ठीक है, बड़े। आपके पिताजी आपकी माताजी से छोटे हैं या बड़े? तो यहाँ भी लिखेंगे हम बड़े। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपको ये कंप्लीट करना है। तो बच्चों आप सभी वीडियो को ध्यान से देखें, समझें, साथ ही साथ बच्चों समझ के वीडियो को अपनी जो वर्कशीट है उसे सॉल्व करें। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा, समझ में भी बहुत अच्छे से आया होगा। बच्चों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। साथ ही साथ बच्चों मेरे चैनल को भी आप लोग रेड बेल आइकन दबा करके ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching the video students, have a nice day.